जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद आप सभी का एक बार फिर से इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें और साथ में अपने उद्देश्य के प्रति समर्पित होकर जो है आप क्या कर रहे हैं, अपना तैयारी कर रहे हैं और अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए बिल्कुल आप समर्पित हैं। साथियों, अभी एक न्यूज़ मिली होगी एक दो दिन पहले की कि आपका जो मुख्य परीक्षा का एग्ज़ाम होगा वो कौन कंडक्ट कराएगा, तो वो कंडक्ट कराएगा व्यापम, है ना। ऐसा लिस्ट आप देखे होगे, पढ़ने को मिल रहा होगा मार्केट में, सारा जगह ये वायरल हो रहा है, मतलब सारी जगह जो है ये वायरल हो रहा है। तो याद रखिएगा, परीक्षा का स्तर बेहतर होने वाला है और जो है एडवांस लेवल की जो है पढ़ाई और निरंतरता बिल्कुल जारी रखिए। 25 जुलाई से 25 अगस्त तक के सेगमेंट में आप लोग को सारा पोर्शन दिया जाएगा एमसीक्यू फॉर्मेट में। तो इसके साथ साथ अपनी सेल्फ स्टडी पे बेहतर तरीके से जो है आप तैयारी करते रहें। आइए सबसे पहले हम एक जो है आपका शुभ विचार की चर्चा करते हैं, है ना। लेखक क्या कहता है और उससे रिलेट किससे करेंगे, आपका मुख्य मतलब अपना जो छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर का एग्जाम है उससे, और जो है हम आगे बढ़ेंगे। तो आइए, लेखक कहता है, जिंदगी की हर सुबह कुछ शर्तें लेकर आती है और जिंदगी की हर शाम कुछ तजुर्बे देकर जाती है। और ये बात बिल्कुल सही है साथियों। ज़िंदगी जो है, अगर आप सवेरे उठते हैं और अपना टारगेट सेट करते हैं कि हमें इतना पोर्शन कंप्लीट करना है, तो शाम आते तक के आप बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। एक चीज़ें ये होती है कि पहले से बेहतर किया मैंने, और एक चीज़ ये होती है कि और बेहतर कर सकता था मैं। मतलब आशा ये है साथियों कि सवेरे उठें या सवेरे जब भी आप जो है क्या बोलते हैं पढ़ाई करना स्टार्ट करें, या उससे पहले एक टारगेट सेट कर लें कि मेरे को इतना पोर्शन ज़रूर कंप्लीट करना है आज के दिन में। एक बार में तो सारा चीज़ पढ़ा नहीं जा सकता। तो यही बात है कि सवेरे उठते साथ सबसे पहले अपना टारगेट बेहतर तरीके से सेट करें, अपने अनुसार, अपनी बौद्धिक क्षमता के अनुसार, और थोड़ा ज़्यादा करें बौद्धिक क्षमता के अनुसार, ताकि उसको अचीव करने में आप एफर्ट लगाएं और आपका जो मतलब क्षमता है वो उसका विकास हो सके, मतलब वो इंक्रीज होते जाए धीरे धीरे, है ना। आशा करता हूँ मेरी बातें आप लोग को समझ में आ रही होगी। बिल्कुल अपनी निरंतरता बरकरार रखिए। हलचल चल रही है पीएचक्यू में, पुलिस विभाग में, तो कभी भी जो है आपका एग्ज़ाम देखने को मिल सकता है। क्लियर? तो निरंतरता बिल्कुल जारी रखिए, पढ़ाई से जुड़ जाइए, ठीक है। मतलब कि फिजिकल भी हल्का हल्का करिए, लेकिन जो है प्रीलिम्स, मेंस, देन उसके बाद फिजिकल होना है, तो बेहतर तरीके से जो है पढ़ाई के क्षेत्र में मेहनत करते रहिए। क्लियर? तो आइए साथियों, हम हैं आगे बढ़ते हैं। तो ये विविध लिखा गया था, तो सामान्य अध्ययन पर आधारित जो प्रश्न पूछे गए थे उन सभी प्रश्नों से हम जो है आपका समझेंगे उसको, ठीक है। आओ देखें, प्रश्न है हमारा, नाबार्ड का पूर्ण रूप बताइए। सबसे पहले तो पूर्ण रूप बता देता हूं, उसके बाद इसकी चर्चा करेंगे। तो नाबार्ड का फुल फॉर्म होगा आपका, पहला ऑप्शन क्या है हमारा, National Bank for Agriculture and Research Development, nothing, National Bank for Agriculture and Rural Development, ये होगा, है ना, यही होगा इसका आंसर। बाकी नीचे क्या है, National Bank for Asian Research Development, National Bank for Agri Related Development, ये नहीं होगा, तो ये होगा इसका सही आंसर। आइए कलर महोदय बदल ले, ठीक है, तो ये होगा इसका National Bank for Agriculture and Rural Development. क्या करता है भाई नाबार्ड? नाबार्ड जो है वो जितने भी मतलब आपका <laughs> ग्रामीण क्षेत्र है जो आपका कृषि से संबंधित है और बाकी सभी क्षेत्रों में ये जो है उनकी आमदनी में विकास करना। आइए इसे इस प्रकार से डिटेल में समझ सकते हैं कि नाबार्ड का फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development या राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। विकास सहायता और गरीबी में कमी लाने के लिए जो है की गई थी और अभी भी जो है इसमें बहुत सारे प्रोग्राम जो है चल रहे हैं हमारे भारत में और जिसको हमें क्या करना है, अपना अध्ययन रहना है उससे। क्लियर है? तो नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होगा, National Bank for Agriculture and Rural Development. Clear? ठीक है, तो इसका काम मुख्यतः जो है नाबार्ड का, वो जितने भी रूरल एरियाज हैं, ग्रामीण क्षेत्र हैं, उस तरफ जो है विकास करना, मतलब वहाँ की सारी क्षमताओं का विकास करना, स्किल प्रोवाइड कराया जाता है। ठीक है, खेती किसानी हो गया, मतलब खेती हो गई, इसमें जो है आपका स्किल्स उन लोग का डेवलप किया जाता है कि आधुनिकता से किस प्रकार से कृषि किया जा सकता है। तो सारे क्षेत्रों में जो है नाबार्ड अपना महत्व जताता है। क्लियर? आइए, इंटरपोल से क्या तात्पर्य है, मतलब इंटरपोल से तात्पर्य है क्या है भाई? ऑप्शन देखें, intermediate polling, interval polling, internal policing नहीं है, ठीक है, पॉपुलेशन लिखा है भाई, इंटरनल पॉपुलेशन, इंटरनेशनल पुलिस, यहाँ से फोकस थोड़ा कम रहता है ना, तो इंटरनेशनल पुलिस है। मसला ये है साथियों कि पूरा विश्वव्यापी एक सौ बयानबे जो है देशों की सदस्यता द्वारा इसे जो है बनाया गया है इंटरनेशनल पुलिसिंग को, और ये सभी देशों में जो इसके सदस्य है उसमें जो है पुलिस की सहायता करती है। जैसे आप लोग देखते होंगे आपका देश के बहुत सारे भगोड़े, मतलब कि आपका जो यहाँ से ठगी करके भागे हैं, जैसे कि नीरव मोदी हो गए और बाकी अन्य, तो उन लोगों का सारा जो अगर भारत की पुलिस अगर सहयोग लेती है तो सभी देशों में उसकी सहयोगिता को क्या बोलते हैं, प्रदान करता है। कौन? आपका ये क्या नाम है इसका, इंटरपोल, है ना। डॉन मूवी देखे हो शाहरुख खान की? नहीं देखे हो? उसमें जो है अगर देखे होगे, छोटा सा क्लिप देखना, एग्जाम आ रहा है, है ना, तो मूवी देखने नहीं भिड़ जाना। तो उसमें क्या है आपका अम, क्या था, अमरीश पुरी का भाई क्या है, वही कोई पुरी है, याद नहीं आ रहा है मेरे को नाम उनका, और प्रियंका चोपड़ा, ठीक है, तो वो जो है इंटरपोल के रहते हैं, है ना। तो वो सहयोग करते हैं, मतलब इंटरपोल के साथ सहयोग करते हैं उन लोग मिलके डॉन को खोजते हैं, पकड़ लेते हैं, लेकिन डॉन भाग जाता है। बस इतना ही जान जाओ, मूवी देखने नहीं भिड़ना। तो आइए देखिए इसका मुख्यालय कहाँ है, तो लियोन फ्रांस में है, दिखाई दे रहा है लियोन फ्रांस में इसका मुख्यालय है। सदस्य एक सौ बयानवे सदस्य है और वर्तमान के इसके अध्यक्ष हैं आपके अहमद नासिर अल रईसी। अहमद नासिर अल रईसी इसके वर्तमान के क्या हैं आपके अध्यक्ष है। तो इंटरपोल याद रखना है, पुलिस वाले बनने वाले हो तो इंटरपोल को भी जानना जरूरी है। अरे सेलेक्ट हो गए कहीं तो, है ना, ये सब गतिविधियों में तो आप दूसरे देश में भी जाके जो है भगोड़ों को पकड़ के लेके आओगे, ठीक है। तो इसे याद रखना अनिवार्य है। इंटरपोल क्या है, इंटरनेशनल पुलिसिंग, और इसका मुख्यालय याद रखना है साथियों, मुख्यालय नहीं भूलना है। लियोन फ्रांस में इसका मुख्यालय है, लियोन फ्रांस। क्लियर, आगे बढ़े आओ। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, सार्स को विस्तृत रूप में लिखिए। आइए देखें ऑप्शन में, South Asian Republican Society, severe acute respiratory syndrome ये भी नहीं है, सीवियर एंड रेस्पिरेटरी सिंड्रोम ये भी नहीं है, सीवियर अस्थमा रेस्पिरेटरी सिंड्रोम ये भी नहीं है, चारों, चारों नहीं है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, दो मिनट इंग्लिश में देख ले भाई, है ना। SARS is written in details as South Asian Republic Society, severe acute respiratory syndrome, that is a correct answer. साथियों यहाँ जो है आपका टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ रेस्पिरेटरी होना चाहिए, ठीक है, तो लेकिन आपका क्या है टाइप मिस्टेक हो गया है ना, टाइपिंग मिस्टेक इंग्लिश में सही है, इंग्लिश में भी आप पढ़ सकते हैं और सुधार सकते हैं। तो क्या है भाई सार्स, सार्स जो है आपका क्या है, हमारे मतलब कोरोना वायरस सुने हो ना, तो सांस से संबंधित जितनी भी समस्याएं हैं उससे संबंधित है आपका सार्स। और याद रखना है कि भारत में कोविड, कोविड नाइन्टीन से बहुत भयानक रूप से जो है प्रताड़ित रहा है भारत, है ना, ठीक है, बहुत स-, अ, मतलब संभाला गया इसे। अरे लॉकडाउन में ड्यूटी करते हैं ना पुलिस वाले, देखे होंगे <laughs> वीडियो तो वायरल हुआ होगा, सभी जो है लॉकडाउन से अच्छी बेहतर तरीके से परिचित है, ठीक है। तो आपका <laughs> सार्स याद रखना है, क्या है इसका full form, severe acute respiratory syndrome. और जो है हम इसके बारे में क्या जान सकते हैं, तो वैक्सीन्स के नाम याद रखना हमारे लिए अनिवार्य है, पूछेगा क्वेश्चंस। तो आपका अभी बच्चों को लगने वाला वैक्सीन क्या है, कॉर्बिक्स वैक्सीन जो है पाँच से बारह साल की उम्र में बच्चे लोग को, जो छः से बारह साल की उम्र के बच्चे लोग को लगता है, है ना। तो देखो कोवैक्सीन क्या है, भारत का जो है पूर्णतः खुद से बनाया गया आपका vaccine, Bharat Biotech plus I C M R द्वारा बनाया गया है, ठीक है। <clears throat> तो ये याद रखना है। और आपका <clears throat> इसके अभी जो अध्यक्ष कौन है, तो डॉक्टर बलराम भार्गव है, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। भारत बायोटेक कहाँ है, तो भारत बायोटेक हैदराबाद में इसका मुख्यालय है, है ना। तो ये याद रखना है। कोविशील्ड, कोवी सॉरी कोवैक्सीन से इससे इतना याद रखना है कि भारत द्वारा जो है स्वतः बनाया गया वैक्सीन कौन सा है आपका कोवैक्सीन, है ना। लगवाए होंगे ना सभी जो है, मेजरमेंट जितने लोग कंप्लीट किए हैं सब लगाए होंगे, ठीक है, वहाँ पूछा होगा, ठीक। फिर कोविशील्ड, कोविशील्ड क्या है, तो आपका ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्लस जो है एस्ट्राजेनेका जो आपका कंपनी है, ब्रिटेन की कंपनी है, उसके द्वारा दोनों को बनाया गया है। भारत में कोविशील्ड को कौन बना रहा है? तो सीरम इंस्टीट्यूट द्वारा बनाया जा रहा है, जिसका मुख्यालय है आपका पुणे में है। तो ये याद रखना है, क्लियर। फिर उसके बाद है आपका कोमिरनटी वैक्सीन जो है, कोमिरनटी वैक्सीन, हाँ बायो बायोटेक ये जो है आपका उसके द्वारा बनाया जा रहा है, मतलब यहाँ लिखाया होगा अमेरिकी कंपनी और जर्मनी कंपनी, तो बायो एनटेक के द्वारा और फाइजर द्वारा बनाया जा रहा है आपका कॉमेरेटनी वैक्सीन, क्लियर है। तो इसे याद रखना है। स्पुतनिक वैक्सीन क्या है आपका, ये रूस के द्वारा बनाया जा रहा है, ठीक है। और आपका पशुओं को लगाने के लिए जो है आपका कार्निवैक सी, आपका कार्निवैक वैक्सीन बनाया है अभी पशु को पशुओं को लगाने के लिए स्पेशली को किसके द्वारा, रूस द्वारा बनाया गया है, है ना। रूस के द्वारा सबसे पहला वैक्सीन पशुओं को लगाने वाला बनाया गया है, तो इसे याद रखना है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसे नोट करें, यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, आइए। रेडियो संचरण में एफएम से आशय है, ओके ठीक है। तो क्या है भाई, फ्रीक्वेंस फ्रीक्वेंट मॉड्यूलेशन नहीं, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन होगा, ठीक है। क्या करता है भाई एफएम, जितना भी जो है आपका फ्रीक्वेंसी द्वारा आयन मंडल से टकरा के जो वापस आता है फ्रीक्वेंसी, तो इसमें जो है वीडियो के माध्यम, वीडियो और आपका ऑडियो, ये सब सारा चीज़ जो है संकलित करता है कौन, आपका एफएम, मतलब फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। इसी के द्वारा क्या होता है आपका, आपके पास मोबाइल चलाते हो तो तुरंत आ जाता है ना भाई, तो समझे, जितने भी डाटा वही फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन से आता है, क्लियर। आगे बढ़े, रेडियो भी सुनते होगे। सीएनजी है तो सीएनजी क्या है भाई, आइए देखिए आपका कंप्रे कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, पहला ही आंसर सही होगा इसका। तो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस क्या होता है, जितना भी प्राकृतिक गैस है ना उसको उच्च दाब में रखा जाता है। अरे कार के बैग डिक्की में देखे होगे ना, कार में लगाया जाता है आपका सिलेंडर, वो सब यही रहता है, ठीक है। कंप्रेस्ड नेचुरल गैस का भी उपयोग सब नहीं रहता है, कुछ गैस अलग होता है, एलपीजी का भी उपयोग करते हैं उसमें बहुत सारे लोग, लेकिन आपका कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो है उसमें उपयोग किया जाता है, सीएनजी गैस बोलते हैं इसको, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है इसका, मतलब इसका फुल फॉर्म क्या होगा, compressed natural gas, CNG, clear. आगे बढ़ते हैं, आइए। इसरो किसका संक्षिप्त रूप है, आइए देखिए, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए इसका, ठीक है। तो इंडियन साइंटिफिक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ये नहीं होगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तो इसरो होता है। इसरो के बारे में जानते हो, आओ बताता हूँ। सात मुख्यालय याद होना जरूरी है, यहाँ से प्रश्न पूछेगा। Indian space research organisation, missile man किसे कहते हैं, हमारे आदरणीय सम्माननीय किसे, एपीजे अब्दुल कलाम साहब को। तो देखो भैया, जो आपका Indian space research organisation, इस इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है, कभी कभी मेरी ज़बान फिसलती है, क्षमा चाहूँगा, तो आपका इसके मुख्यालय को पता होना चाहिए कहाँ कहाँ इसके मुख्यालय है, प्रश्न देखने को मिलता है सीधा, ठीक है। तो देखो पहला नंबर क्या है, सेट। सेट क्या है, पहला सेंट्रल फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी, तो ये जो है आपका कहाँ है, इंदौर में है। ये क्या है, मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र दिख रहा है, तो कहाँ है आपका, इंदौर में, याद रखना है इंदौर। सेट कहाँ है, इंदौर में है। अब ये सतीश धवन आपका प्रक्षेपण केंद्र जो है वो कम पूछता है, ये सैट वैट को पूछेगा, ठीक है। सतीश धवन अंत, और दूसरा नंबर क्या हो गया आपका, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है भाई, दूसरा नंबर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ठीक है। आंध्र प्रदेश में कहाँ है, श्रीहरिकोटा। श्रीहरिकोटा का नाम सुने ना, आंध्र प्रदेश में श्री श्रीहरिकोटा में आपका सतीश धवन केंद्र है, दूसरा नंबर, ठीक है। उसके बाद क्या है, स्पेस आपका एप्लीकेशन सेंटर, हाँ स्पेस एप्लीकेशन सेंटर आपका होगा यहाँ, कहाँ गए भाई, ये ये सैक लिखाया हुआ है ना, स्पेस आपका ये अहमदाबाद में है, गुजरात में, गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है, याद रखना है आपका थर्ड नंबर वाला। फिर उसके बाद है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन कहाँ है भाई, इसरो कहाँ है, बेंगलुरु में, कर्नाटक में, क्लियर, यहाँ मुख्यालय है इसका। फिर उसके बाद क्या है आपका विक्रम साराभाई, विक्रम साराभाई कहाँ है, विक्रम साराभाई केरल में है, ठीक है, केरल में आपके विक्रम साराभाई याद रखना है। फिर केरल में एक और याद रखना है, थुम्बा में है आपका इनसेट मास्टर। इनसेट मास्टर क्या है आपका, आ, ये आपका ऑर्गेनाइजेशन है, इस, आपका इनसेट मास्टर रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसे याद रखना है। ये भी जितने भी आपके अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र है ना, आपके अनुसंधान केंद्र और प्रक्षेपण केंद्र, ये सारे आप इससे याद रख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, क्लियर। तो यहाँ से जो है प्रश्न देखने को मिलता है। आगे बढ़े, आओ साथियों, टू जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी किस शब्द के लिए प्रयुक्त होता है? तो टू जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी जो है वो आपका जनरेशन से संबंधित है, ठीक है। टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला सुने होंगे कभी ना कभी, ठीक है, मतलब भारत देश में हुआ था। और जनरेशन तो ये क्या है भाई, अभी मोबाइल का जो है पहले टू जी चलाते थे, मतलब जनरेशन से ऐसा है धीरे धीरे क्या होता है आपका एडवांस होते जाता है, होते जा रहा है, मतलब क्या आपका जितना भी इंटरनेट की सुविधाएं हैं, अभी फाइव जी आने वाला है ना, तो फाइव जी आने वाला है, तो फाइव जी का क्या बोलते हैं अभी सारे जगह जो है टावर वगैरह लग रहा है। तो याद रखना है साथियों, ऐसे टर्म्स जो हैं हमें याद रखने अनिवार्य है। तो इससे संबंधित जो है इसीलिए बोल मतलब मैं बताता हूँ बार बार कि न्यूज़पेपर रोज़ पढ़ना है, ठीक है। तो जो भी संबंधित जो आपका current affairs है उसे भी जो है साथ में रखना अनिवार्य है। अब व्यापम पेपर ले रहा है तो बेहतर तरीके से पूरा समय जो है बेहतर तरीके से अपनी स्टडी पे फोकस करें, क्लियर। आगे बढ़ें, आइए शब्द संक्षेप G S V G S L V से क्या है आपका, आओ देखें भाई क्या है, Geo synchronise satellite launch vehicle, यही सही होगा आंसर इसका, ठीक है। तो आपका जियो से ये हो गया, जियो सिंक्रोनाइज क्या होता है भाई, देखो अंतरिक्ष में भेजा जाता है क्या आपका रॉकेट के माध्यम से, आ, मतलब उपग्रह वगैरह भेजते हैं, तो उनमें जो है ये क्या करता है, फिलअप करने का काम करता है, मतलब वहाँ जाके ये क्रिया का कार्य करता है, इतना ही याद रखना है। और आपका जी एस एल वी से आशय क्या है आपका जियो सिंक्रोनाइज सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। जितने भी जो है आपका मैंने बताया अभी अंतरिक्ष अनुसंधान के अनुसंधान केंद्र जितने भी बताए वो सब सारे क्या है आपका उसी से संबंधित है, ठीक है। P S L V G S L V सुने होंगे ना, तो वो आपका याद रखना है, इसका फुल फॉर्म नहीं भूलिएगा, क्लियर। आगे बढ़े, आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़े। नौवां नंबर का प्रश्न है कि रणजी ट्रॉफी प्रतियोगिता की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो साथियों रणजी ट्रॉफी प्रतियोगिता की शुरुआत 1934 में मद्रास और मैसूर के बीच में हुई थी। और रणजी ट्रॉफी जो आपका मतलब ट्रॉफी है, जो प्रतियोगिता है, ये किससे संबंधित है? क्रिकेट से। इन्हीं लोग खेलेंगे तो आईपीएल में परफॉर्म करते हैं, आईपीएल से फिर कहाँ जाते हैं? इंडिया ए टीम में, फिर इंडिया की टीम में, तो यहीं से सिलेक्शन उनका। क्रिकेट से संबंधित, तो स्पोर्ट्स से संबंधित सारी चीज़ें याद रखना आप लोगों के लिए अनिवार्य है। अभी जो है आपका राष्ट्रमंडल खेल चल रहा है बर्मिंघम में, तो उसमें जितने भी गोल्ड मेडल्स हैं उसे याद रखना है। मीराबाई चानू हो गई, ये सब सारी चीज़ जो है याद रखना हमारे लिए अनिवार्य है। मतलब करंट से अभी आप जुड़े रहें, क्लियर। तो आपका रणजी ट्रॉफी टीम का, का रणजी ट्रॉफी पहली कब हुई थी? तो आपका 1934 में, ठीक है। तो ऑप्शन होगा कहीं नहीं है, तो ये करीब का है तो इसे ले सकते हैं, लेकिन नाइनटी फोर, 1934 याद रखिएगा, ठीक है। इसमें त्रुटिवश कुछ और लिखा है। आगे बढ़े, आइए। अगला है प्रथम अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैच किसके बीच खेला गया था? मतलब किन किन देशों के बीच में खेला था? तो यूएसए और कनाडा के बीच में प्रथम अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैच हुआ था, ये इसका आंसर होगा। लेकिन अगर बोल देगा कब हुआ था, 1844 में। लेकिन आपका ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में प्रथम अंतरराष्ट्रीय एक दिवसीय मैच याद रखना है, तो एक दिवसीय मैच अंतरराष्ट्रीय हुआ था आपका मेलबर्न में। कहाँ हुआ था? मेलबर्न में, जो कि आपका कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया में है। किसके किसके मध्य हुआ था? ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मध्य में। तो ये तथ्य याद रखना हमारे लिए अनिवार्य है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, आइए क्रिकेट से संबंधित प्रश्न है। अगला है सी के नायडू कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो याद रखना है साथियों कि सी के नायडू कप जो है स्पेशली जो है क्रिकेट से संबंधित है। किससे संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है, क्लियर। आगे बढ़े, आइए। अगला है हमारा प्रश्न क्रमांक 12, डेविस कप का संबंध किस खेल से है? तो याद रखिएगा डेविस कप का जो है आपका संबंध है वो सीधा सीधा है आपका लॉन टेनिस से है। लॉन टेनिस से अभी जो है नोवाक जोकोविच जो है वो क्या जीते हैं अभी? आपका विंबलडन जीते हैं। विंबलडन, विंबलडन किसका भाग है? तो ग्रैंड स्लैम का भाग है विंबलडन। देखते हो ना न्यूज़, इसीलिए बोलता हूँ। देखो अब बता रहा हूँ कि विंबलडन के अभी विजेता कौन है? आपके नोवाक जोकोविच है ना, आपके विजेता है। और इसमें सबसे ज़्यादा अगर कहेगा कि आपका ज़्यादा सबसे ज़्यादा विंबलडन जीतने वाले कौन खिलाड़ी हैं लॉन्ग टेनिस के, तो आपका राफेल नडाल है, है ना। और <clears throat> विंबलडन जो है वो लॉन्ग टेनिस की चार प्रतियोगिताओं में से सबसे पुरानी प्रतियोगिता है। मतलब ये साथियों की जो ग्रैंड स्लैम गेम है, टोटल ग्रैंड स्लैम में जो है चार गेम्स होते हैं। आओ बता देता हूँ यहाँ, ठीक है। आपका ग्रैंड स्लैम, ग्रैंड स्लैम में जो है चार गेम होते हैं। इनमें से सबसे पुराना क्या है आपका? विंबलडन।
उसके बाद आपका <clears throat> यूएस ओपन, उसके बाद है ऑस्ट्रेलिया ओपन, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया ओपन, उसके बाद है आपका यूएस ओपन, ऑस्ट्रेलिया ओपन और एक और है आपका भाई फ्रेंच ओपन, ठीक है, तो फ्रेंच ओपन होता है। तो ये चार में से विंबलडन जो है सबसे पुरानी प्रतियोगिता है, जिसमें जो है आपका अभी नोवाक जोकोविच है जो वो इक्कीसवीं बार जीते हैं और बाईस कप जो है किसके पास है आपका राफेल नडाल के पास, ठीक है। रोजर फेडरर तीसरे चौथे नंबर, तीसरे नंबर में है, ठीक है। रोजर फेडरर सबसे पहले आते हैं लेकिन दिमाग में, लेकिन याद रखना है अभी के कौन है विजेता दो हज़ार बाईस के, तो आपका नोवाक जोकोविच। तो डेविस कप किससे है? लॉन्ग टेनिस से। और भारतीय खिलाड़ी कौन है भाई, हमारे कमेंट बॉक्स में बताओ कौन कौन है, ठीक है। current affairs के सब टॉपिक है। <clears throat> अगला है डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो डूरंड कप जो है ना, ये मत बोलेगा अफगानिस्तान से संबंध है, तो फुटबॉल से संबंधित है डूरंड कप। डूरंड कप जो है होता है साल में एक बार, और ये जो है आपका <clears throat> साल में एक बार नहीं होता भाई, इसका थोड़ा डाटा क्लियर नहीं है, तो याद रखिएगा कितने बार होता है ये तो पूछेगा नहीं, लेकिन याद रखना है डूरंड कप किससे संबंधित है आपका, फुटबॉल से संबंधित है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं आइए। अगला है यूरो कप किस खेल से संबंधित है? यूरो कप भी जो होता है जी फुटबॉल से होता है, ठीक है। यूरो कप किससे, किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। आंसर बताओ मेरे को, एक सवाल है आप लोगों से कि अभी गोल्डन लेग जो है, golden shoes, sorry golden shoes किसको मिला है, ठीक है, कौन खिलाड़ी है? या आपका मैं ऑप्शन भी दे देता हूँ। पहला नंबर हो गया आपका नेमार जूनियर, दूसरा नंबर हो गया आपका मैसी, तीसरा नंबर हो गया आपका क्या नाम है, रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, ठीक है। तो आपका फुटबॉल यूरो कप, यूरो कप से संबंधित है, ठीक है। आगे बढ़ें, प्रिंस ऑफ वेल्स कप किस खेल से संबंधित है? तो प्रिंस ऑफ वेल्स जो है आपका हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल, गोल्फ से संबंधित है। किससे संबंधित है? गोल्फ। गोल्फ जानते हो ना, ठीक है, आपका खेलते हैं गोल्फ, देखना गोल्फ कैसे खेलते हैं। तो प्रिंस ऑफ वेल्स कप किससे संबंधित है? तो गोल्फ से संबंधित है। तो इस प्रकार से खेल से संबंधित प्रश्न पूछे जाए तो छूटना नहीं चाहिए। क्लियर है, आगे बढ़े आइए। अगला प्रश्न है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है वो 8 मार्च को मनाया जाता है। महिलाओं को समर्पित अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है, याद रखना, ठीक है। आगे बढ़े। अगला है विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो क्या होगा भाई, बताओ, लगाओ जल्दी से। तो सारे मंथ याद होने चाहिए, मंथ से जो है ये मेन मेन याद होना जरूरी है। विश्व पर्यावरण दिवस जो है 5 जून को मनाया जाता है, ठीक है। पर्यावरण संरक्षण के लिए जो है आपका जितने भी मतलब वो आपके सम्मेलन होते हैं उससे संबंधित भी प्रश्न जो है याद रखना अनिवार्य है। क्लियर। विश्व, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून। क्लियर।
अगला है, किस दिन विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है? तो आपका कब मनाया जाता है? तो आपका एक दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है। और याद रखिएगा साथियों, जो है विश्व में जितने भी एड्स से संबंधित जानकारी जो है साइंस वाले विषय में आप लोगों को मिलेगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता खत्म हो जाती है और बाकी सारी चीज़ें। लेकिन याद रखना है कि इसकी जागरूकता को फैलाने के लिए चाहे मतलब विश्वव्यापी रूप से विश्वव्यापी रूप से बनाया जाता है एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस, ठीक है। तो विश्व एड्स दिवस याद रखना है एक दिसंबर, क्लियर। आगे बढ़े। अगला, विश्व मानव अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन देखो, 4 जुलाई, 8 अगस्त, 20 अक्टूबर, 10 सितंबर। ये त्रुटिवश 10 दिसंबर होगा, ये गलत लिखा है, ठीक है। क्या आपका 10 <coughs> दिसंबर, 10 दिसंबर को मनाया जाता है आपका विश्व मानव अधिकार दिवस। क्या होता है भाई इसमें, इसमें किस लिए मनाया जाता है कि मानव के अधिकार, मौलिक कर्तव्य, मौलिक अधिकार जितने भी चीज़ है ना, जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हमको सिखाते हैं, उसको विश्वव्यापी रूप से जो है सभी को उससे जागृत कराना कि इससे इससे जो है आप क्या है लाभान्वित हो सके, ठीक है। दब के मत रहें, किसी प्रकार से कोई अलग संभावनाएं उत्पन्न ना हो, ठीक है। तो मानव अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? 10 दिसंबर, याद रखना है, क्लियर। यहाँ त्रुटिवश गलत है। आगे बढ़े। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा दिन अंतरराष्ट्रीय विकलांग दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो 3 दिसंबर को मनाया जाता है। दिख रहा है यहाँ से फोकस थोड़ा कमजोर रहता है। 1 सितंबर, 3 सितंबर, 25 दिसंबर, यहाँ ये वाला गलत होगा, ये भी दिसंबर होगा। ये क्या लिख दिया है आपका <clears throat> सितंबर, यहाँ सितंबर लिख दिया है और यहाँ दिसंबर है, ये बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। 3 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस मनाया जाता है, विकलांगों के आपके विकास के लिए और विकलांगों के मतलब मनो, मनोबल बढ़ाने के लिए, क्लियर। मतलब किसी प्रकार से वो, और सही में किसी भी प्रकार से समाज से अलग नहीं है भाई, वो जो है बिल्कुल हमारे परिवार के हिस्सा है, ठीक। आगे बढ़े, आइए। अगला है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड हेल्थ डे, हाँ वर्ल्ड वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है आपका 7 अप्रैल को। कब मनाया जाता है? 7 अप्रैल को। स्वास्थ्य की जागरूकता बढ़ाने के लिए जो है आपका सभी जो है स्वस्थ रहें, और आप तो बेहतर तरीके से जानते हैं कि आपका स्वस्थ रहने से ही जो है फिजिकली फिट रहेंगे तभी तो जो है आपको दौड़ पाओगे, है ना। तो आपका विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 7 अप्रैल को मनाया जाता है। याद रखना है, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल। 7 से स्वास्थ्य ऐसे याद रख सकते हो, विश्व स्वास्थ्य, स्वास्थ्य से 7 अप्रैल, है ना, 7 7 जोड़ सकते हैं, 7, है ना, हेल्थ का तो नहीं बोल सकते लेकिन स्वास्थ्य से जोड़ सकते हैं, 7 अप्रैल। क्लियर। आगे बढ़े, आइए। अगला प्रश्न है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व उपभोक्ता उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है आपका 15 मार्च, याद रखिएगा साथियों। कब मनाया जाता है? 15 मार्च, फिफ्टींथ ऑफ मार्च में आपका उपभोक्ता विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, ठीक है। उपभोक्ता फोरम जानते हैं, जब भी आपके साथ किसी प्रकार से खरीदी बिक्री में कुछ दुकानदार अगर गड़बड़ कर देता है तो उपभोक्ता फोरम जा सकते हैं। तो वो सब सारी चीज़ को आपकी जागरूकता को बढ़ाने के लिए विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। आगे बढ़े, आइए।
अगला है विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 सितंबर, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार दोहरा चुका है, कई बार दोहरा चुका है ये प्रश्न। विश्व ओजोन दिवस क्यों मनाया जाता है? ओजोन परत का संरक्षण करना अनिवार्य है, ठीक है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है सीओसी, उससे जो है क्या हो रहा है आपका ओजोन परत जो है उसकी क्षति हो रही है, तो उसकी जागरूकता को बढ़ाने के लिए क्या किया जा रहा है आपका विश्व ओजोन दिवस मनाया जा रहा है। और याद रखिएगा साथियों कि इसका जो है उपभोग कम करने के लिए जो है किसका आपका सीओसी का है ना, तो ये जो है आपका चला रहा है। कॉप सम्मेलन वगैरह भी इसी की वजह से हुआ था, ठीक। तो चलो आगे बढ़ते हैं, आइए। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? ओके ठीक है, तो आपका 16 सितंबर को मनाया जाता है ओजोन दिवस और 8 सितंबर को मनाया जाता है आपका अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, ठीक है। आओ आगे बढ़ें। अगला है विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? पृथ्वी दिवस मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार पूछ चुका है। पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को, ठीक है, 22 अप्रैल को मनाया जाता है आपका क्या विश्व पृथ्वी दिवस। तो यहाँ से ये फैक्ट्स हैं, फैक्ट्स को याद रखना अनिवार्य है, ठीक है। डिटेलिंग में मेंस में बेहतर तरीके से पढ़ेंगे सारा चीज़, लेकिन इतना चीज़ याद रखना अनिवार्य है। क्लियर? आइए आगे बढ़ें। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? भारत के परिप्रेक्ष्य में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, चलो तो एक क्वेश्चन पूछता हूँ, किनके जो है आपके मतलब सम्मान में राष्ट्रीय आपका <laughs> विज्ञान दिवस मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है ये आपका क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा 28 फरवरी, और 28 फरवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। कमेंट बॉक्स में बताओ किनके जो है आपके याद में मनाया जाता है और किस किनके समर्पित है, ठीक है। आओ आगे बढ़े। अगला है शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका क्या होगा पाँच सितंबर को सी पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है, ठीक है। इसका भी बताओ किनके समर्पित है ये, ठीक है। तो याद रखना जरूरी राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य से, किसके पूछ देगा तो भी बनाना। अगला है किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो किसान दिवस कब मनाया जाता है भाई? तो याद रखिएगा साथियों, एक जुलाई, चार सितंबर, अट्ठारह दिसंबर, तेईस सितंबर। सितंबर नहीं है, सितंबर लिख दिया सब जगह, तेईस दिसंबर, ठीक है, तेईस दिसंबर को आपका अंतरराष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। आओ आगे बढ़ते हैं। और याद रखना है इससे, इसके लिए मैं बताना भूल गया कि चौधरी चरण सिंह जी के मतलब आपके मतलब किसानों का बहुत विकास किया ना, तो हमारे प्रधानमंत्री रहे चौधरी चरण सिंह, तो उनके मतलब मनाया जाता है उनके सम्मान के लिए तीन दिसंबर, तेईस दिसंबर को। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। इंकलाब जिंदाबाद का नारा सर्वप्रथम किसने दिया था? किसने दिया था बताओ? हमारे आदरणीय सम्माननीय शहीद आजम भगत सिंह ने सबसे पहले इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था, ठीक है। कहाँ गए भगत सिंह हैं इसमें? हाँ, सरदार भगत सिंह, ठीक है, इंकलाब जिंदाबाद। आगे बढ़े।
और इधर और कौन कौन है? सुभाष चंद्र बोस ने क्या दिया था भाई नारा? ठीक है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। क्लियर? आइए आगे बढ़े। जापान पर परमाणु बम गिराया गया था हिरोशिमा नागासाकी में, कब गिराया था भाई? तो याद रखिएगा सन 1945 में गिराया गया था जापान में सबसे पहले आपका परमाणु बम। आज भी जो है वहाँ के जेनेटिक प्रॉब्लम आता है वहाँ। ठीक है, आओ आगे बढ़े। तो कंप्लीट हो गया भाई यहाँ। तो याद रखिएगा साथियों, इतना सारा इतना पोर्शन था हमारा आज का जीएस का पोर्शन में। तो जितने भी फैक्ट्स आप लोग को कराए गए हैं उसे ज़रूर याद रखें और साथ में जो है अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें। और जो है आपका अब याद रखिएगा व्यापम एग्जाम लेने वाला है मुख्य परीक्षा, तो बेहतर तरीके से सारी चीज़ अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए। क्लियर है? तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।